Hello guys, welcome back. आज हम बात कर रहे हैं जो BSc फर्स्ट सेम का time table आया है, तो आपको ये time table को कैसे देखना है। इससे पहले वाली वीडियो में हमने आपको बताया था कि आप अपना एप्लीकेशन आईडी और मोबाइल नंबर इंसर्ट करके कैसे अपना सेक्शन पता कर सकते हैं। यदि आपको सेक्शन नहीं पता है और उसकी जो प्रोसेस है वो भी नहीं पता, तो आप इससे पहले वाली वीडियो एक बार देख लें, क्योंकि सेक्शन पता होने के बाद ही आप देख पाएंगे कि आपको कौन सा वाला time table आपकी क्लास का है। ठीक है, तो चलिए हम शुरू करते हैं। ये आपको वेबसाइट पर दिया हुआ है time table. हम अभी मैथ्स ग्रुप का देख रहे हैं। बायो वाले बच्चे भी इसको देख के समझ सकते हैं कि उनको अपना time table कैसे देखना है। तो देखिए, सबसे पहले यहाँ पर एक कॉलम दिया हुआ है जिसमें लिखा है टाइम और सेक्शन। इसके अंदर जो सेक्शंस हैं M one, M two, M three से लेकर के एम ट्वेल्व तक के सेक्शंस दिए हुए हैं। ठीक है, उसके बाद में आपका जो कॉलम है वो नेक्स्ट है स्ट्रेंथ। स्ट्रेंथ ये बताता है कि आपकी क्लास में टोटल कितने स्टूडेंट्स एडमिशन लिए हुए हैं। ठीक है, जैसे यदि एम वन की बात करें तो इस क्लास में वन फिफ्टी वन स्टूडेंट्स हैं। अब यदि हम थर्ड कॉलम की बात करें तो ये लिखा हुआ है रूम नंबर। तो रूम नंबर जो भी एन से शुरू हो रहे हैं, यहाँ पर सारे एन से ही शुरू हो रहे हैं, तो एन का मतलब है न्यू एकेडमिक ब्लॉक। यदि आपने एकेडमिक ब्लॉक देखा है तो उसके ही जस्ट सामने एक नई बिल्डिंग बनी हुई है, उसे कहते हैं न्यू एकेडमिक ब्लॉक। उसमें रूम्स बने हुए हैं वन से लेकर के सिक्स तक के। ठीक है, तो जो एन वन है उसमें एम वन सेक्शन की क्लासेस रहेंगी, एन वन में ही एम टू की भी रहेंगी, लेकिन जब हम आगे टाइम देखेंगे तो टाइम जो रहेगा वो वेरी करेगा, डिफरेंट, मतलब एक टाइम पे दोनों सेक्शन की क्लास उस रूम में कभी भी कोलाइड नहीं करेगी। तो हम आगे चलते हैं। अब यदि हम टाइमिंग की बात करें, रूम नंबर के बाद में आठ बजे से टाइमिंग शुरू हो गई है। आपको वो वाला टाइम देखना है जिसमें आपके यहाँ पर नीचे जो है कोई लेक्चर दिया हुआ हो। तो यदि एम वन की बात करें तो इनका सबसे पहला लेक्चर दिख रहा है एन सी सी, उसके साथ में लिखा है ऑल और ब्रैकेट में लिखा है सेवन। ये एन सी सी जिस कॉलम में है उसका टाइम है बारह चालीस से एक बीस। इसका मतलब ये है कि एम वन क्लास का जो पहला लेक्चर होगा वो बारह चालीस से एक बीस का होगा। ठीक है, आप सभी के हर लेक्चर की जो टाइम ड्यूरेशन होगी वो होगी चालीस मिनट की। ठीक है, और ये जो ग्रीन कलर के स्लॉट्स दिख रहे हैं, ये ग्रीन ये बताता है कि उस ड्यूरेशन में आपकी लैब है, प्रैक्टिकल्स हैं, ठीक है। अब ऐसा कोई भी ना करें कि भाई पहले ही दिन आप लैब के लिए चले जाएं उस डिपार्टमेंट में, उस सब्जेक्ट के डिपार्टमेंट में। क्यों ऐसा नहीं करना है? क्योंकि भैया लैब में हम प्रैक्टिकल कब करेंगे? जब हम कुछ क्लासेस ले चुके होंगे और हम कुछ करना, एक्सपेरिमेंट करना सीख चुके होंगे, तब तो हम लैब में जा कर के एक्सपेरिमेंट करेंगे, ठीक है। तो पहले आपकी थ्योरी क्लासेस शुरू होंगी और एटलीस्ट उसके एक वीक बाद आपकी प्रैक्टिकल क्लासेस शुरू हो जाएंगी, ठीक है। तो हो सकता है कि आपको एक हफ्ते बाद में आपको शेड्यूल आ जाएगा प्रैक्टिकल लैब का भी कि आपको कौन सी लैब में जाना है। बाकी टाइम तो दिया हुआ है यहाँ पर, ठीक है। तो हम यदि इसको कंटिन्यू करें आगे तो एम टू लिखा है, फिर हम इस एक ही लाइन से सबका समझ लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। एम टू ये बताएगा, एम मतलब है मैथ्स और टू का मतलब है माइनर। आप ये चीज़ नोट डाउन कर लो कि वन का मतलब है मेजर, टू का मतलब है माइनर और थ्री का मतलब है ओपन इलेक्टिव, ठीक है। ये तीनों आपने चॉइसेस ली होंगी कुछ ना कुछ। जैसे हो सकता है मेजर में आपने कंप्यूटर ले लिया हो, माइनर में मैथ्स ले लिया हो, ओपन इलेक्टिव में फिज़िक्स ले लिया हो, ठीक है। तो जो भी आपने लिया है अपने सेक्शन के सामने आपको देखना है। अब जैसे लिखा हुआ है एम टू, तो एम टू मतलब मैथ्स का जो माइनर पेपर होगा उसकी क्लास होगी एक बीस से दो बजे, ठीक है। Then next आ जाता है पी थ्री। पी मतलब होता है फिज़िक्स और फिज़िक्स का थ्री यानी कि ओपन इलेक्टिव वाला पेपर। अब एक चीज़ देखिए, यहाँ क्या लिखा हुआ है ब्रैकेट में, वन टू थ्री, तो यहाँ पर क्या है आपका तीन दिन लगेगा, मंडे ट्यूसडे और वेडनेसडे, ये तीन दिन आपका ये रहेगा फिजिक्स का, और बाकी का आपका फाउंडेशंस का रहेगा। फोर फाइव सिक्स एफ लिखा हुआ है फाउंडेशन के लिए। और दो चालीस से तीन बीस में यदि हम इस पहली वाली रो में ही देखें तो यहाँ लिखा हुआ है सी वन, इसका मतलब कंप्यूटर science मेजर। तो ये आपके चार लेक्चर हो गए। उसके बाद ये जो ग्रीन स्लॉट है ये बताता है कि लैब। वैसे ही ग्रीन में यदि पहले वाले ब्लॉक में लिखा है सी वन, इसका मतलब है मंडे और ट्यूसडे को आपकी कंप्यूटर की लैब है, ठीक है।
जिसके भी पहले ब्लॉक में लिखा है तो आपकी टाइम ड्यूरेशन तीन बीस से रहेगी और मंडे ट्यूसडे, ठीक। नेक्स्ट यदि हम बात करें अगेन तो जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है हम उसको देख लेते हैं, क्योंकि जहाँ पर डाउट्स आ सकते हैं। जैसे हैं ये देखिए M four, M four section में यदि हम आगे जाते हैं तो ये जो लास्ट वाला कॉलम है यहाँ आपको M seven, M nine, M eleven ये सब कुछ दिख रहा है। तो क्या है यहाँ पर जी थ्री, जो भी आपका सब्जेक्ट लिया हो आपने जिसमें जी से शुरू हो रहा होगा, या तो जियोलॉजी होगा या जियोग्राफी होगा, ठीक है। तो जी से शुरू जो हो रहा है ये ओपन इलेक्टिव में लिया होगा और ये शुरू के तीन दिन लगेगा। प्लस इस, इस लेक्चर में एम सेवन के स्टूडेंट्स भी बैठेंगे, एम नाइन के भी बैठेंगे और एम इलेवन के भी बच्चे बैठेंगे। और इसमें यहाँ लिखा हुआ है ट्वेंटी वन, तो ये कहाँ पर होगा, रूम नंबर ट्वेंटी वन में, ठीक है। ऐसे ही इसके पास में लिखा है इलेक्ट्रॉनिक्स ई एल थ्री, तो इलेक्ट्रॉनिक्स भी जिन्होंने ओपन इलेक्टिव लिया होगा उसमें भी सारे जो आपके एम सेवन, एम इलेवन और एम नाइन के स्टूडेंट्स हैं वो सब जाएंगे फोर, फाइव और छः दिन। तो इन सब का थर्सडे, फ्राइडे और सैटरडे फाउंडेशंस का लगेगा लेक्चर। तो ये था आपको time table देखना कैसे है। साथ में एक चीज़ है कि ये एनएसएस और एनसीसी के साथ में ऑल लिखा है। ऑल का मतलब है सारे सेक्शंस। जिन भी बच्चों ने एनसीसी या एनएसएस सिलेक्ट किया है, फिर वो किसी भी सेक्शन के हों, उनको उस क्लास को कब ज्वाइन करना है, जैसे यहाँ पर दिया हुआ है तो बारह चालीस से एक बीस एनसीसी की क्लास है और ये रूम नंबर सेवन में लगेगी, ठीक है। वैसे ही यहाँ यदि हम देखें तो एनएसएस की सारे सेक्शंस की रूम नंबर सेवन में कितनी बजे, बारह से बारह चालीस। उसके नीचे दिया हुआ है फिज़िकल एजुकेशन, इसमें भी ऑल लिखा है, मतलब सारे सेक्शंस, रूम नंबर आठ। कम्युनिकेटिव इंग्लिश सभी बच्चे, ठीक, रूम नंबर सेवन, ऐसा करके आपको दिया हुआ है। तो आप इसको देख सकते हैं। और ये जो है मोस्ट पॉसिबली आपका मंडे से क्लासेस लगने लगेंगी, ठीक है। और यदि फिर भी कुछ लोग बाहर हैं अभी तो आप आ जाएं नेक्स्ट वीक तक, ठीक है। तो क्योंकि अगर अभी कुछ एडमिशन्स भी चल रहे हैं तो बहुत ज़्यादा नुकसान तो नहीं होगा, लेकिन फिर भी क्योंकि क्लासेस शुरू हो जाएंगी तो बेटा पढ़ाई आगे बढ़ने लगेगी। तो हम यही कहेंगे कि आप रेगुलर रहेंगे क्लास में तो उतना अच्छा रहेगा आपके लिए, ठीक है। एंड अगेन यदि आप चैनल पर नए हैं और कंप्यूटर science सब्जेक्ट से रिलेटेड हैं तब तो आपको इस चैनल को सब्सक्राइब कर ही लेना चाहिए, क्योंकि ये आपको बहुत यूज़ में आएगा तीनों सालों में, भले आप BSc के हों, BCA के हों या MSc के हों, आपकी हेल्प होगी इस चैनल के थ्रू। सो ओके गाइस, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।